नमस्कार दोस्तों, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, जय हिंद। मैं आज आपके लिए लाया हूँ हाइब्रिड कार्स गुणवत्ता और प्रकार। तो चलिए देर नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं वीडियो में। हाइब्रिड कार के बारे में तो सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये होता है क्या और इससे फ़ायदे क्या हैं? यूजर्स कई बार हाइब्रिड कार और इलेक्ट्रिक कार को लेकर कंफ्यूज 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 रहते हैं। वहीं हाइब्रिड कार भी कई तरह की होती है। अगर आप भी हाइब्रिड कार के बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे वीडियो देखिए। यहाँ पे हम पूरी जानकारी हाइब्रिड गाड़ी का देंगे। चलिए हाइब्रिड कार क्या है जानते हैं। इलेक्ट्रिकल कार के बढ़ते बाजार के बीच हाइब्रिड शब्द काफ़ी चर्चित में रहा है। अक्सर लोग फुल्ली इलेक्ट्रिक कार और हाइब्रिड कार के बीच फ़र्क नहीं कर पाते हैं, इसलिए ज़्यादा इसलिए आज हम आपको हाइब्रिड कार की पूरी जानकारी देंगे। असल में हाइब्रिड कार फ्यूल इंजेक्शन और इलेक्ट्रिक मोटर से चलने वाली कार मिलीजुली रूप है। एक हाइब्रिड कार में फ्यूल इंजन के साथ कम से कम इलेक्ट्रिकल मोटर को जोड़ा जाता है। हाइब्रिड कार भी कई तरह की होती है। कुछ हाइब्रिड कार पूरी तरह से इलेक्ट्रिक मोटर पर चलती है, कुछ फ्यूल इंजेक्शन पर भी चलती है और किसी कारण में दोनों, किसी किसी में दोनों चीज़ों के साथ भी काम करती है। तो हाइब्रिड हाइब्रिड कार क्या है ये भी देखते हैं और आगे भी बढ़ते हैं। हाइब्रिड कार में कई हाई वोल्टेज बैटरी पैक होती है, जो येलो कलर में जो है वायर इसका है मोटा मोटा। यह बैटरी पैक फ्यूल की खपत को कम करता है, जिससे कार को बेहतर माइलेज मिलता है। वहीं हाइब्रिड कार में फ्यूल इंजेक्शन का इस्तेमाल बैटरी को चार्ज करने और मेंटेन रखने के लिए किया जाता है। कार कंपनियां यूजर्स और ज़रूरत के हिसाब से कई तरह की हाइब्रिड डिज़ाइन का इस्तेमाल करती है। इनमें फ्यूल की बचत और कार की लागत को कम रखना शामिल रहता है। कार कंपनियां हाइब्रिड कार बनाने के लिए इस डिज़ाइन का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करती है, जिसको बोलते हैं पैरेलल हाइब्रिड। इसमें इलेक्ट्रिक मोटर और फ्यूल इंजेक्शन का कॉमन ट्रांसमिशन के ट्रांसमिशन से जुड़े रहते हैं। इस डिज़ाइन में हाइब्रिड कार का ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक, मैनुअल या कंटिन्यूसली वेरिएबल ट्रांसमिशन, जिसको हम लोग सीवीटी भी बोलते हैं, हो सकता है कि पैरेलल हाइब्रिड का इस्तेमाल करने वाले ब्रांड में Toyota, Lexus, Hyundai, Kia, Ford, Honda, Lynx, Nissan और इन्फिनिटी शामिल है। सीरीज हाइब्रिड डिज़ाइन में सारा जोर इलेक्ट्रिक मोटर पर होता है और इसमें फ्यूल इंजेक्शन व्हील के बीच कोई जुड़ाव नहीं होता है। इसमें फ्यूल इंजेक्शन केवल बैटरी को चार्ज करने के लिए रहता है। इसकी वजह से यह डिज़ाइन एक इलेक्ट्रिक कार एक्सपीरियंस देता है। वहीं फ्यूल इंजन के काम करने पर भी कार में कम वाइब्रेशन होती है। B M W B M W I three hybrid car में सीरीज हाइब्रिड डिज़ाइन का इस्तेमाल किया गया।
आप फुल इन हाइब्रिड क्या है ये भी देखते हैं। यह डिज़ाइन पारंपरिक हाइब्रिड कार के कॉन्सेप्ट से प्रेरित है। इसमें इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रिक कार की तरह एक काफ़ी बड़ा बैटरी पैक होता है, जिससे बाहर लगे सॉकेट से चार्ज किया जाता है। यूजर्स को अपने घर, ऑफिस या पब्लिक चार्जिंग स्टेशन से कार को बैटरी चार्ज करना पड़ता है। या यूजर्स कार के मॉडल के हिसाब से लगभग 25 से 90 किलोमीटर तक की रेंज देता है। प्लग इन हाइब्रिड डिज़ाइन में एक शानदार कार है। अब देखिए माइल्ड हाइब्रिड्स क्या है। ऊपर बताए गए जो है, मैंने पीछे जो बताया, सारे डिज़ाइन फुल हाइब्रिड माने जाते हैं, जिसका मतलब है कि फ्यूल इंजेक्शन के अलावा इलेक्ट्रिक मोटर से भी कार को चलाया जा सकता है। वहीं माइल्ड हाइब्रिड के, के मामले से ऐसा नहीं होता है कि इससे इलेक्ट्रिक मोटर कार के फ्यूल इंजन की मदद करने के लिए होता है। कार की फ्यूल इकोनॉमी और परफॉर्मेंस को बेहतर करना इस डिज़ाइन का मकसद है। हालांकि फुल हाइब्रिड की तुलना में यह फ्यूल की कम बचत करती है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें और इससे भी बेहतर वीडियो बनाएंगे। आप हम लोग आप हमें सपोर्ट करें और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ग्रुप में आपके फ्रेंड्स से। नमस्कार, जय हिंद, सत श्री अकाल।